तो चलिए स्टूडेंट, पाइथन के जो सत्रह जनवरी को question पूछे गए हैं M three R five module के, उसके सोल्यूशन देखते हैं, जो कि मॉर्निंग और आपके आफ्टरनून और आपके इवनिंग सेक्शन में जो भी question पूछे गए थे, जो भी स्टूडेंट ने question भेजे हैं उनको सभी को धन्यवाद। और जो भी आपके पास question आया करें इस नंबर पे आप WhatsApp कर दिया करें, ठीक है। और बाकी सभी के देखिए सोल्यूशंस अवेलेबल है। मॉर्निंग में आपको जो सोल्यूशन अभी किया गया है एम वन एम टू का सोलह और सत्रह को जो क्वेश्चन पेपर आए थे उसके सोल्यूशन, और एम थ्री एम फोर के जो क्वेश्चन हैं पंद्रह और सोलह के वो यहाँ पे अवेलेबल हैं, ठीक है। बाकी आई ओ टी के question अभी नहीं मिले हैं तो वो जैसे मिलेंगे आपको कल प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। तो आज का जो है आपका एम एम थ्री के question वो देख लीजिए। टाइटल को आप मत देखिएगा, टाइटल बनाने में दिक्कत हुई है, ठीक है। ये सत्रह जनवरी तेरह एम थ्री आर फाइव का पेपर है, ठीक है। Which of the following is the correct extension of Python file, तो करेक्ट एक्सटेंशन, अब देखिए एक एक्सटेंशन आपके में नॉलेज ऐड करके दे रहा है डॉट एम पी वाई, तो बहुत से बच्चों ने डॉट एम पी वाई पे टिक किया है, पता नहीं क्यों कि, क्यों किया है। और फिर WhatsApp पे उन्होंने मैसेज किया है कि हमने ये टिक करके आया था तो क्या सही है कि गलत है, तो ये बिल्कुल गलत है क्योंकि एम पी वाई एक पाइथन का मॉड्यूल है, ठीक है, बहुत, और ये एडवांस लेवल का टॉपिक है, ठीक है, ये इसमें है भी नहीं हमारे सिलेबस में, तो आपको सिर्फ डॉट पी वाई पे ही टिक करना है, एम पी वाई कोई इसमें जो है आपका एक्सटेंशन नहीं है, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन होगा डॉट पी वाई, इसलिए हमने देखिए एग्जाम्पल भी ऐड कर दिए हैं। नंबर टू है देखिए पाइथन जो आपका है वो कोड कंपाइल करता है और इंटरप्रेटेड करता है। तो देखिए पाइथन आपका जो कोड है वो बोथ काम करता है, कंपाइल भी करता है और साथ ही इंटरप्रेटेड बेस भी काम करता है, तो इसलिए बोथ वाला ऑप्शन इसमें ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following function can help us to find the Python version. Python का वर्जन अगर हमको निकालना है तो हम क्या लिखते हैं, S Y S dot version आपको जो है पाइथन के I D E में लिखना होता है और आप उससे पाइथन का वर्जन निकाल सकते हैं। What does P I F यानी कि पिप जो होता है उसका फुल फॉर्म बेसिकली पूछा गया है। पिप का फुल फॉर्म होता है प्रीफर्ड इंस्टॉलर प्रोग्राम। क्या होता है? Preferred installer program. अच्छा question है ये, और इन सभी question को अच्छे से आपको तैयार करना है, ठीक है। और इसी तरह के question आपको देखने को मिल सकते हैं नेक्स्ट एग्जाम में भी। question रिपीट तो नहीं होते, हाँ, जैसे कि ये जो क्वेश्चंस हैं पिप के क्वेश्चंस हैं, फुल फॉर्म वाले क्वेश्चन, सेट, डिक्शनरी, टपल्स, ये क्वेश्चंस आपके रिपीट होते हैं, ठीक है। इसमें जो फुल फॉर्म से संबंधित question है, शॉर्टकट की संबंधित question है, एक्सटेंशन वाले question है, वो रिपीट होंगे, लेकिन हाँ जो आपके आउटपुट वाले बेस होंगे question वो रिपीट नहीं होते हैं, ठीक है। What is the maximum length of Python identifier, तो नो फिक्स लेंथ, जैसे कि इसमें ऑप्शन आपका दिया जा सकता है अट्ठारह, कहीं लिखा सकता है छत्तीस, तैंतीस, और एक ऑप्शन आपको हर बार मिलेगा इन्फानाइट का ऑप्शन हो सकता है या नो फिक्स लेंथ हो सकती है, ठीक है, या नन मेंशन। तो जो भी जिसमें कोई भी वैल्यू ना दी हो वही वाला ऑप्शन आपको टिक करना है, ठीक है, क्योंकि इसकी कोई भी मैक्सिमम लेंथ अभी तक अवेलेबल नहीं है, ठीक है, वो हर बार चेंज होती है।
तो ऑप्शन हो जाएगा नो फिक्स लेंथ या नन ऑफ the above, इस प्रकार से ऑप्शन होगा तो उसमें आपका सही हो जाएगा। What will be output of the following code है, तो देखिए ए बराबर लिखा है एक दो तीन चार पाँच, सम इक्वल टू जीरो है, फॉर एली इन ए और sum plus equal to एली लिखा है, प्रिंट किया सम में। अब इसमें देखिए हो क्या रहा है फिलहाल, एक दो तीन चार पाँच है, ठीक है, और सम इक्वल टू जीरो है, ठीक है, यहाँ पे जीरो कर दिया है। तो जब सम में यहाँ पे इक्वल टू जीरो है और ये एली फंक्शन लगा हुआ है, तो ये क्या होगा, जब लूप चलेगा आपका यहाँ पे फॉर का, तो ये क्या कंडीशन बनेगी, पहले वन होगा, प्लस टू होगा, प्लस थ्री होगा, प्लस फोर होगा और प्लस फाइव होगा। लास्ट में जो कैलकुलेट हो जाएगा इसकी वैल्यू फिफ्टीन आ जाएगी। देखिए फिफ्टीन इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये आपस में जो है ऐड हो जाएंगे सारे वैल्यूज़, तो ऑप्शन हो जाएगा सम फिफ्टीन। नेक्स्ट है what will be output of the following code, लिखा हुआ है ए इक्वल टू ए कॉमा दो लिखा है, प्रिंट ए और मल्टीप्लिकेशन किया गया थ्री में, तो क्या होगा, ये जो ए दिया गया इसका तीन बार मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, तो ये इस प्रकार से वैल्यू ऐड हो जाएगी, कॉमा लगा के ए कॉमा दो ए कॉमा तीन, ठीक है, इस प्रकार से देखिए आउटपुट आ जाएगा। तो ये तीन वैल्यू हो जाएंगे, तो इसका आंसर देखिए कुछ इस प्रकार से बन जाएगा, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following type of loop are not supported in Python. तो कौन सा इसमें से लूप है कौन सा सपोर्टेड नहीं होता है पाइथन में, तो देखिए do while loop जो होता है वो आपका नॉट सपोर्टेड लूप है, ठीक है, तो do while loop जो है वो पाइथन में सपोर्ट नहीं होता है। What will be output of the following code, तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है एस इक्वल टू एक दो तीन लिखा है, फिर तीन दो पाँच लिखा है, फिर फाइव लिखा है, प्रिंट कर रहा है एस में। अब इसमें देखिए क्या है, आपको किस प्रकार से पहचानना है इसको, तो देखिए यहाँ पे क्या किया जा रहा है, जो डुप्लीकेट वैल्यू है वो हटाई जा रहे हैं, क्योंकि यह देखिए यहाँ पे करली ब्रेसेस लिखा हुआ है, तो करली ब्रेसेस जो सेट में होता है वो डुप्लीकेट वैल्यू अलाउ नहीं करती है। तो यहाँ पे क्या होगा, एक दो तीन चार पाँच प्रिंट हो जाएगा, जहाँ पे डुप्लीकेट है ये हटा देगा, इसको हटा देगा और इसको हटा देगा, तो बचा क्या एक दो तीन और चार आपका पाँच, ठीक है, ये आपको प्रिंट होके मिल जाएगा। तो ऑप्शन हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच। नेक्स्ट है what is the output of the following program, लिखा हुआ है print zero plus two plus zero plus four, ये और डबल इक्वल टू लिखा है जीरो प्लस सिक्स, तो ठीक है आउटपुट तो ठीक आया। अब आंसर क्यों होगा, अब ये कंडीशन देखिए फॉल्स होगी, इसका आंसर जो होगा फॉल्स होगा, ठीक है। फॉल्स क्यों होगा, क्योंकि due to not compare floating point value, ठीक है, तो यहाँ पे जो फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू है वो कंपेयर नहीं होगी, जिस कारण से ये जो है हमारी फॉल्स वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। इसमें और भी ऑप्शन दिए गए होंगे, फॉल्स दिया गया होगा, ट्रू दिया गया होगा या फिर नन दिया गया होगा। Which is not a feature of Python language, तो पाइथन लैंग्वेज जो है आपका केस केस इनसेंटिव होती है, ठीक है, इज़ नॉट, ठीक है, इसमें पूछा कौन सा फीचर नहीं है, तो ये आपसे पूछा गया, तो पाइथन जो आपकी है वो केस सेंसिटिव होती है, ठीक है।
उसके बाद है Python is a object oriented programming language. किस प्रकार की ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है? General purpose, general purpose programming language, ठीक है, general purpose object oriented programming language. उसके बाद है डेवलपर ऑफ पाइथन लैंग्वेज आपसे पूछा गया तो बता दीजिए ग्यूडो वैन रॉसम। ये इंपॉर्टेंट question है, ये तो पूछे जाएंगे आपसे हर बार। What keyword is used in Python to raise expansion, तो इसमें जो यू ये रेज एक्सपेंशन, ठीक है, रेज को एक्सपेंशन करने के लिए हम रेज कीवर्ड का यूज़ करते हैं, ठीक है, R A I S E raise. In which language Python written, तो देखिए रिपीट हुआ है question, ये आपका जो है सी लैंग्वेज हो जाएगा। उसके बाद है what does a function without a return statement, जो हो जाएगा आपका नन होता है, ठीक है, विदाउट जो आपका फंक्शन है विदाउट अ रिटर्न स्टेटमेंट, तो बिना रिटर्न अगर वहाँ पे नहीं होगा तो वो वैल्यू आपको क्या देगी, नन वैल्यू रिटर्न करेगी, ठीक है। जब कोई रिटर्न स्टेटमेंट वहाँ पे नहीं लगा होगा किसी भी आउटपुट वाले question में तो वो आपको वैल्यू नन रिटर्न करेगी। उसके बाद है which operator is use to exponential exponentiation, तो एक्सपोनेंशिएशन हमारे पास है डबल स्टार, आपको जहाँ भी दिखेगा वो हमारी ऑपरेटर कौन से कहलाएंगे, एक्सपोनेंशियल, ठीक है, तो ये आ जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट है <clears throat> एम्प्टी डिक्शनरी हमको क्रिएट करनी है तो हम कैसे क्रिएट करेंगे, हम लिखेंगे ये और ये लिख देंगे, तो इसके अंदर कोई वैल्यू आपको नहीं लिखनी है क्योंकि बेसिकली ये जो क्रिएट की जाती है वो की और आ, क्या कहते हैं की और आपकी वैल्यू के साथ आपका काम करता है। तो की और वैल्यू के जब जब आपका काम करेगा तो यहाँ पे इस प्रकार से इसको आप एम्प्टी में क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट है which of the following is a valid variable name in Python, तो वैलिड वेरिएबल नेम हमारे पास क्या है, तो देखिए इसमें वेरिएबल जो आपका है उसके पहले कोई वैल्यू यहाँ पे नहीं होनी चाहिए, जिस कारण से ये वैल्यू में अगर देखें तीन ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, तो इसमें माई अंडरस्कोर वेरिएबल जो है ये वैल्यू आपकी ठीक होगी। इसके पहले देखिए वन टू थ्री लिखा गया तो ये वन टू थ्री नहीं होना चाहिए, और ये तो हैश वगैरह लिखा है तो ये भी वैल्यू नहीं होगी। हाँ, ये वाली वेरिएबल आपकी वैल्यू ठीक है, तो ए इसका देखिए राइट आंसर हो जाएगा। ये हमने वैल्यू ऐड करी है, बच्चों ने ऑप्शन नहीं भेजे हैं, ऑप्शन यहाँ पे हम आपके क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। What is the purpose of Python module, तो पाइथन मॉड्यूल का जो पर्पस है वो क्या होता है, group related code into a file. क्या होता है, group related code into a file. Next है which of the following is is an immutable data type, तो इम्यूटेबल हमारे पास क्या होता है, टपल होती है। टपल हमारी कौन सी है, इम्यूटेबल है, लिस्ट हमारी म्यूटेबल है, ठीक है। तो यहाँ तक की वीडियो अगर आपको समझ में आ गई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आगे चलते हैं। What does the what does the with statement in Python do, with statement जो होता है वो पाइथन में बेसिकली क्या करता है, वो क्या करता है, open and close a file automatically. Open करता है फाइल को, क्लोज भी करता है ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो ये इसका काम होता है विद स्टेटमेंट का पाइथन में।
What is the purpose of map function in Python? Map function आपका क्या करता है पाइथन में? फिल्टर करता है एलिमेंट इन अ लिस्ट। जो भी लिस्ट में फंक्शन होते हैं, एलिमेंट होते हैं, उनको वो फिल्टर करने का काम करता है। तो ऑप्शन हो जाएगा filter element in a list. अच्छे क्वेश्चन देखिए पूछे गए हैं आपके आज के पेपर में। आर ई पी आई, ठीक है, R E P L, sorry R E P L का फुल फॉर्म यहाँ पूछा गया है, तो बता दीजिए रीड, आर से रीड हो गया, evaluate, print loop, read evaluate print loop, इसका फुल फॉर्म हो जाता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारे पास what is the output of the following code, लिखा हुआ है एस वन एक दो तीन चार, एस टू है चार पाँच छः सात, ठीक है। प्रिंट है एस वन और देखिए यहाँ पे एंड सिंबल लगा हुआ है और यहाँ पे एस टू लिखा हुआ है। अब ये क्या आपको प्रिंट करके दे रहा है देखिए, तो आउटपुट इसमें क्या आ रहा है आंसर में देखिए हमने बताया यहाँ पे आपको फोर आ रहा है। फोर क्यों आ रहा है? जब ये सिंबल आपका जो लगा हुआ है इसके अनुसार अगर आप देखेंगे तो ये सिंबल का बेसिकली जो काम है वो क्या है, यहाँ पे इस सिंबल का जो काम है बेसिकली वो ये है, वो ये है कि ये आपका क्या करेगा यहाँ पे वैल्यू को जो है, जो भी वैल्यू है, जैसे कि देखिए फोर है, फोर जो भी कॉमन वैल्यू है उसको वो प्रिंट कर देता है, ठीक है। तो कॉमन वैल्यू आपको यहाँ पे क्या दिखाई दे रही है, वो है फोर, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा फोर, ठीक है। नेक्स्ट है what is the output of the following code, तो इसमें है x इक्वल टू हंड्रेड लिखा है और टाइप में लिखा हुआ है x, तो टाइप x है, ठीक है। तो इसका ये टाइप आपको प्रिंट करके दे देगा, यहाँ पे हंड्रेड से कोई मतलब नहीं है। तो जो x का है यहाँ पे वैल्यू क्या है, ये इंटीजर टाइप की वैल्यू है, तो क्लास जो प्रिंट हो जाएगी वो इंटीजर यहाँ पे प्रिंट हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the output of the following code, तो इसमें लिखा हुआ है x इक्वल टू लिखा हुआ है हेलो, y इक्वल टू लिखा हुआ है वर्ड, x प्लस वाई, ठीक है। तो x प्लस वाई में ये ऐड हो जाएगा तो प्रिंट हो जाएगा हेलो वर्ल्ड, इस प्रकार से ये प्रिंट होके आ जाएगा, ठीक है। Next what is the output of the following code है, तो x बराबर लिखा हुआ है ट्वेंटी, y बराबर लिखा हुआ है, सॉरी x बराबर टेन है, y बराबर ट्वेंटी है, x comma y, y comma x, ठीक है। तो ये वैल्यू को स्वैप करेगा, देखिए कैसे करेगा, प्रिंट x कॉमा वाई, ठीक है। तो इसको जब ये स्वैप करेगा तो ट्वेंटी ये हो जाएगा टेन, क्योंकि देखिए short syntax of swapping value of the variable, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा ट्वेंटी कॉमा टेन, ये वैल्यू यहाँ पे जब आप रखेंगे इसकी जगह रखेंगे टेन और ये रखेंगे y, ठीक है। तो ये वैल्यू क्या है y कॉमा एक्स, तो ये वाली वैल्यू को प्रिंट कर देगा। प्रिंट हमको एक्स वाई की वैल्यू करनी है तो ये वैल्यू इधर आ जाएगी, ये वैल्यू इधर चली जाएगी, वैल्यू को स्वैप कर देगा क्योंकि short syntax, short syntax of swapping value जो आपकी वेरिएबल में दी गई है। Is part of user documentation, तो यूज़र डॉक्यूमेंटेशन में आपका पार्ट क्या होता है, इंस्टॉलेशन गाइड जो होता है वो आपका part of a user documentation कहलाता है, ठीक है। तो हो जाएगा install installation guide. What will be output of the following code, लिखा हुआ import numpy as np और लिखा हुआ a equal to N P dot array और 11 और 2 और 3 लिखा है। अब इसमें दिया है ए डॉट मिन, तो मिनिमम फंक्शन का वैल्यू लगाया गया तो मिनिमम वैल्यू यहाँ पे क्या है, 2 है, तो 2 इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट question देखिए पूछा गया है सी एस वी का फुल फॉर्म पूछा गया है तो कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है what will be output of the following code, import math function लिखा हुआ है A B S, math dot square करना है तो इसका जो स्क्वायर रूट हो जाएगा 6.0 हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इंपोर्ट है तो ये फ्लॉट में वैल्यू आएगी तो 6.0 इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत जगह 6 भी दिया होगा लेकिन 6 आपको नहीं टिक करना है, इसमें 6.0 होगा। नमपाई का फुल फॉर्म पूछा गया है तो न्यूमेरिकल पाइथन हो जाएगा, ठीक है आपका। The action performed by a structure must eventually cause the loop of terminate, तो उसको बोलते हैं रिपीटेशन, ठीक है। यहाँ पे बोला जा रहा है स्ट्रक्चर जो आपका है वो लूप जो है वो टर्मिनेट कर रहा है, परफॉर्म कर रहा है, जो भी उसका स्ट्रक्चर है आपके प्रोग्राम का, तो वो क्या करेगा, लूप का काम क्या होता है उसको रिपीटेशन करना, इन्फिनाइट इन्फिनाइट तक लूप को चलाना, तो क्या करता है उसको रिपीट करता है, तो रिपीटेशन इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है is a connector showing the relationship between the representative shapes, तो जो आपका कनेक्टर है वो आपका क्या शो करता है, रिलेशन बिटवीन रिप्रेजेंटेटिव शेप जो आपके होते हैं वो एरो से आपका जो है वो कनेक्ट होता है, ठीक है। जो भी आपके जैसे हैं, आपने यहाँ पे क्या इस प्रकार से प्रोसेस पे आए, ठीक है, आउटपुट पे आए, तो ये हमारा क्या है एरो से इसको डिनोट किया जाता है। ये आपके फ्लो चार्ट चैप्टर का क्वेश्चन है। What will be output of the following code, import है numpy as np, print np dot minimum. अब ये दो एरे दी गई, इन दोनों में मिनिमम वैल्यू कौन सी है, एक हो गई आपकी इसमें और 2 हो गई और 3 हो गई, तो 1 3 2 जो है इसका आउटपुट बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट है the type of NumPy array is, NumPy array का जो टाइप होता है वो किस प्रकार का है, डी टाइप होता है, ठीक है। इसमें एक ऑप्शन दिया जा सकता है, टाइप हो सकता है, डी टाइप है, एन डी टाइप है, तो आपको इसमें डी टाइप का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट है The attribute of NumPy array, तो नमपाई एरे में इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, आपको क्लियर दिखाई दे। नमपाई एरे में जो एट्रीब्यूट होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? शेप होते हैं, डी टाइप होते हैं और एनडीम एनडीम होते हैं। तो ये तीन आपके जो हैं नमपाई के एट्रीब्यूट्स हैं, और भी हो सकते हैं। ब्रेक ब्रेक स्टेटमेंट जो होता है उसका कॉज क्या होता है? टर्मिनेटिंग लूप। ब्रेक का काम क्या होता है? लूप को टर्मिनेट करना, तो ऑप्शन हो जाएगा टर्मिनेटिंग लूप। कॉन्टिन्यू स्टेटमेंट का काम क्या होता है? Skip current and start next iteration, यानी कि जो भी आपका स्टेटमेंट चल रहा है उसको कंटिन्यू कर देगा, उसको स्किप करेगा और फिर वो करंट स्टार्ट मतलब नेक्स्ट स्टेप या नेक्स्ट प्रोग्राम पे या नेक्स्ट लूप पे आपका जो है वो ट्रांसफ़र होगा, कंटिन्यू करेगा उस प्रोग्राम को, ठीक है, आगे जो भी आपका कंडीशन वहाँ पे दी गई होगी। तो स्किप करेगा करंट, जो करंट पे आपका प्रोग्राम होगा उसको स्किप करेगा एंड स्टार्ट करेगा नेक्स्ट इटरेशन को। उसके बाद देखिए यहाँ पे दिया गया है, शायद ये लास्ट क्वेश्चन है, हाँ ये लास्ट है आज का। What will be output of the following code लिखा हुआ है फॉर करेक्टर इन हेलो, ठीक है, हेलो करेक्टर लिखा है। हाँ ये थोड़ी सी मिस्टेक है, इसको इग्नोर कर दीजिएगा, टाइपिंग एरर है ये। उसके बाद प्रिंट लिखा हुआ है करेक्टर कॉमा एंड और यहाँ पे देखिए ब्लैंक है, ठीक है, तो ये ब्लैंक है, सिंपल सा ये फॉर लूप लगा है, करेक्टर लगा हुआ है, तो करेक्टर हमारे क्या है, हेलो ही तो करेक्टर है, तो क्या होगा प्रिंट में, ये हेलो ही प्रिंट हो जाएगा। लेकिन किस प्रकार से प्रिंट होगा, आ, अब ये देखिए इसके अंदर कॉमा के साथ ये पूरे पूरे करेक्टर को अलग करेगा, ठीक है, तो ये प्रिंट होगा hello comma E comma L comma L comma O, इस प्रकार से प्रिंट होगा, ठीक है। इसमें कोई ब्रैकेट स्क्वायर वगैरह नहीं लगेगा, सिंपल से ऐसे ही प्रिंट होगा। और, और ऑप्शन में आपको किस प्रकार से दिया जा सकता है, हेलो लिख सकता है पूरा पूरा, ठीक है, इस प्रकार से, ठीक है। और आपको दिया जा सकता है एच एक वर्ड दे सकता है या दो वर्ड दे सकता है, इस प्रकार से दे सकता है। तो आपको जो भी जहाँ पे भी ये ऑप्शन दिखा होगा वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थे आपके M three R five Python के 17 जनवरी के जो क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं आज के पेपर में, वो हमने इसमें आपसे डिस्कशन कर लिए हैं। आशा करते हैं आपको समझ में आ गए होंगे। वीडियो को लाइक आपने कर दिया होगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और कोई डाउट तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। अभी पेपर आपके 20 तक चलेंगे और कुछ बच्चों के जो है डेट चेंजमेंट हुई है तो 23 और 24 को भी पेपर आपके चलेंगे, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।